Hello guys, welcome back to my channel styling with sunita. I hope आप सभी अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। सो, आज का होल वीडियो होने वाला है अगेन Meesho से। सभी का प्यारा Meesho और मेरा भी फेवरेट Meesho. सो, मैं आज का collection Karva Chauth and party wear special and जैसे आने वाले फेस्टिवल सभी के लिए ध्यान में रखते हुए सारे ही प्रोडक्ट मैंने परचेज़ किए हैं। इनमें आपको सभी की मतलब साड़ी की collection भी मिल जाएगी एंड ड्रेसेस भी मिल जाएंगी। सो, चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, आज का होल वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है। सो, मैं आपको दिखाती हूँ collection. सो, देखिए affordable Price में। सो, देख सकते हो ग्रीन कलर में एंड ये पीच कलर में एंड ये ऑरेंज कलर। सो सारे ही कलर फेस्टिवल के अकॉर्डिंग मैंने परचेज़ किए हैं। सो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। सो चलिए मैं आपको फर्स्ट है हमारी पीच कलर में साड़ी। सो मैं आपको दिखाती हूँ खोल के। सो चलिए सारी ही collection आज की ए वन क्लास की है। सो चलिए दिखाती हूँ मैं। ये देखिए फर्स्ट में है मेरी। सो देखिए साड़ी देखिए सिंपल सोबर में बिल्कुल हैवी वर्क के साथ, मतलब ऐसा देखने में लग रहा है आपको बिल्कुल हैवी साड़ी है, लेकिन आप अगर इसे परचेज करोगे ना बिल्कुल लाइट वेट साड़ी है, बिल्कुल वन मिनट वियर वाली साड़ी है ये। सो देखिए मैं आपको पहले साड़ी पूरी क्लियर कर देती हूँ। सो देखिए इस तरीके का इसका पैटर्न दिया गया है। सो काफ़ी अच्छा पैटर्न आपको इसमें मिल जाएगा। सो देखिए साड़ी की लेंथ और विड्थ। सो देखिए इस तरीके का। सो स्ट्रेचेबल कपड़ा है, जैसे स्ट्रेचेबल होता है ना उस तरीके से बिल्कुल फटाफट वियर करने वाली। सो जैसा कि आप देख सकते हो फुल साड़ी लेंथ परफेक्ट है एंड को लेंथ में कोई भी इशू नहीं है, विड्थ भी ओके है इसकी। सो देखिए आप जैसा कि मुझे ट्रायल में देख सकते हो। सो चलिए आप इसके पैटर्न की बात करते हैं। सो पैटर्न में इसके बॉर्डर दिया गया। सो देखिए गोल्डन एंड रेड कलर में। सो आप देखिए क्लियर हो जाए आपको, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगाया गया। सो देखिए सारा बॉर्डर बिल्कुल फिनिशिंग से चारों तरफ आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये पल्लू है, इस तरीके से गोल्डन एंड रेड के कॉम्बिनेशन में लगाया गया एंड बीच में इसके सो ये गोल्डन कलर का रबड़ प्रिंट है। मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, ये मतलब जरी वर्क नहीं है। सो देखिए ये रबड़ प्रिंट है। सो काफ़ी मतलब अच्छा लगा, ऐसा नहीं ये वॉश होने के बाद बेकार मतलब निकल जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा मुझे। सो देख सकते हो काफ़ी अच्छा पैटर्न है। इस तरीके से बूटियाँ, छोटी छोटी बूटियों के उसमें पैटर्न में दिया गया है ये रबड़ प्रिंट। सो देखिए लेंथ आप साड़ी की देख सकते हो काफ़ी। सो चलिए मैं आपको इसकी, और ये जो इसमें वर्क बॉर्डर दिया गया है ना, ये जरी वर्क कुछ इस तरीके से है, मतलब फैब्रिक लेस होती है ना उस तरीके से लगाई गई है। सो सिंपल सोवर में काफ़ी अच्छी साड़ी आपको मिल जाएगी, रेंज बिल्कुल परफेक्ट है इसकी। सो चलिए मैं आपको इसका ब्लाउज दिखा देती हूँ।
साड़ी की लेंथ बिल्कुल परफेक्ट है। आप जैसे अब आने वाले फेस्टिवल के लिए इस साड़ी को परचेज कर सकते हो, जैसे करवा चौथ स्पेशल, सो आप उसके लिए भी बिल्कुल लाइट वेट आप इसे मतलब डेली पूरे दिन पहन के आप इसे सारा घर का काम जैसे लेडीज़ों को होता है, आप जैसे आने वाले करवा चौथ पे हमें व्रत भी रखना और काम भी करना, सो आप इसमें बिल्कुल कंफर्टेबल फील करोगे, ऐसा नहीं हैवी फील करोगे, बिल्कुल लाइट वेट साड़ी है। चलिए सो चलिए इसके ब्लाउज़ की बात करते हैं। सो देखिए ये रेड कलर में दिया गया है। सो देखिए सिंपल सोबर ब्लाउज है, बिल्कुल सिंपल बॉर्डर के साथ दिया गया है। सो जैसे साड़ी में ये बूटियाँ दी गई है ना, उस उसके अकॉर्डिंग सिंपल ब्लाउज दिया गया। सो काफ़ी अच्छा फैब्रिक ही है इसका भी, सिल्क में है। सो जैसा कि आप देख सकते हो प्लेन में है पूरा ही। सो ये इस तरीके का बॉर्डर जिस तरीके का साड़ी में दिया गया ना चारों तरफ, उस तरीके का बॉर्डर दिया गया। इससे आप ब्लाउज मतलब बाजू में भी यूज़ कर सकते हो या फिर फ्रंट पे यूज़ स्टिच करा सकते हो। काफ़ी अच्छा ब्लाउज इसका डिजाइनर ब्लाउज भी स्टिच करा सकते हो। सो ब्लाउज भी काफ़ी फैब्रिक अच्छा और साड़ी तो है ही परफेक्ट, साड़ी में कोई इशू नहीं है। सो सा, साड़ी का फैब्रिक बता देती हूँ मैं आपको। सो देखिए इस तरीके से ये रबड़ वाला स्टिच होता है ना फैब्रिक, उस तरीके से आप वन मिनट कैरी वाली साड़ी है ये सब। मुझे बिल्कुल खुद ही इतनी फेवरेट है लगी, बहुत ही पसंद आई ये साड़ी। सो जैसा कि अब सेल चल रही है उसके अकॉर्डिंग आप इसे बिल्कुल अभी परचेस कर सकते हो Meesho. अगर आपको मेरी collection पसंद आ रही है तो ऐसे ही एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इस तरीके से ही मैं आप सभी के लिए प्यारी प्यारी collection लेके आती रहूँगी। सो चलिए हमारी, सो मैं आपको दिखाती हूँ, ये भी एक light weight and party wear sari है।
साड़ी है।
सो देखिए ग्रीन एंड ऑरेंज कलर का इसका ब्लाउज है। सो मैं आपको पहले साड़ी दिखा देती हूँ, ब्लाउज बाद में दिखाते हैं। सो चलिए साड़ी देखिए, कलर देखिए कितना प्यारा कलर है। सो ये बिल्कुल डार्क कलर होता है ना, सो ये डार्क ग्रीन कलर है। सो देखिए जैसा आपको वॉच हो रहा है ना, सेम मेरे पास भी ऐसा ही रिसीव हुआ है। साड़ी में कोई इशू नहीं है। इस तरीके से देखिए साड़ी ए वन साड़ी है, इसे भी कह सकते हैं सिल्क में। सो देखिए पैटर्न देखिए, सिंपल सोवर में आपको जरी वर्क के साथ ये पूरी हैवी साड़ी मिल जाएगी। इस तरीके से बीच बीच में इस तरीके से बूटियाँ दी गई हैं। सो मैं आपको पहले साड़ी क्लियर कर देती हूँ। सो साड़ी की लेंथ देख सकते हो आप, काफ़ी अच्छी लेंथ दी गई है रेंज के अकॉर्डिंग, कोई भी इशू नहीं लगा मुझे साड़ी में। सो देखिए इस तरीके से ये पूरी लेंथ दी गई है। सो चलिए मैं आपको बता देती हूँ इसकी डिटेलिंग। सो ये पल्लू की साइड में इस तरीके से रेड कलर का पाइपिंग दी गई है। सो देखिए इस तरीके से चारों तरफ चारों साइड में आपको मिल जाएगी इस तरीके से पाइपिंग। सो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ लगाई गई है, ऐसा नहीं है जैसे थ्रेड वगैरह बाहर निकले हों, बिल्कुल भी नहीं है। सो काफ़ी फिनिशिंग से लगाई गई है। सो ये हाँ हल्का सा ऑरेंज कलर में है, क्योंकि ब्लाउज इसका ऑरेंज कलर में है, उसके अकॉर्डिंग दी गई है। सो देखिए एंड बीच बीच में ये इस तरीके से बूटियाँ दी गई हैं। सो देख सकते हो आप, इस तरीके से बूटियाँ दी गई हैं। ये गोल्डन जरी वर्क के साथ दी गई है। सो आपको मैं क्लियर कर देती हूँ। सो देखिए इस तरीके से। सो ये पूरा ही जरी वर्क है, ऐसा नहीं है मतलब फॉइल प्रिंट है, ये सब पूरा ही जरी वर्क है। आप इजी वॉश कर सकते हो इसे घर में। सो देखिए एंड लाइट वेट साड़ी है, जैसे आने वाले फेस्टिवल करवा चौथ हो गई, आगे आने वाले शादियों के लिए भी परचेस कर सकते हो। अब तो सारा ही मतलब फेस्टिवल शादियाँ स्टार्ट हो जाएंगी, सो उनके लिए बिल्कुल परचेस कर सकते हो। सो ग्रीन कलर है तो मेहंदी के लिए बिल्कुल परचेस कर सकते हो। सो रेंज बिल्कुल आप समझ नहीं सकते रेंज कितनी इसकी देख सकते हो आप, रेंज में मेंशन कर दूंगी स्क्रीन पे। सो चलिए इस तरीके से पूरे ही साड़ी में बूटियाँ दी गई हैं। सो देखिए इस तरीके से नीचे पूरे ही साड़ी में बूटियाँ दी गई हैं, सिंपल सोबर में। ये इस तरीके से हैवी डिटेलिंग के साथ हो जाती है साड़ी। साड़ी काफ़ी अच्छी लगी, ग्रीन कलर के सिल्क में इस फैब्रिक दिया गया साड़ी का। सो पूरा ही ये पाइपिंग आपको मिल जाएगी चारों साइड में इस तरीके से। कलर सेम है जैसा आप वॉच कर रहे हो, सेम मेरे पास है, कोई भी इशू नहीं है। सो चलिए मैं आपको इसका ब्लाउज दिखा देती हूँ। चलिए इसके ब्लाउज की बात करते हैं। सो कलर कॉम्बिनेशन अच्छा बनाया गया, जैसे ग्रीन के साथ ऑरेंज। सो देखिए काफ़ी अच्छा ऑरेंज है, जैसा आप वॉच कर रहे हो ऐसा ही सेम मेरे पास है। सो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ब्लाउज। सो ब्लाउज का पीस देखिए 80 सेंटीमीटर का है। सो आप देख सकते हो प्लेन में है इस तरीके से। सो सिल्क में ही ये ब्लाउज पीस दिया गया। सो देख सकते हो इसके हाँ इधर की साइड में ये बूटियाँ दी गई हैं। सो इन्हें आप चाहे बाजू पे अटैच करा सकते हो या फिर फ्रंट पे अटैच करा सकते हो। नहीं फ्रंट पे तो हाँ इस तरीके से फ्रंट पे आ सकती है, हाँ इस तरीके से। सो डिजाइनर ब्लाउज सिला सकते हो। सो प्लेन है, सो प्लेन के साथ तो आप कुछ भी इन्वेंशन कर सकते हो प्लेन फैब्रिक के साथ। तो इसमें इनर लगाइए, कंट्रास्ट में लगाइए या सेम कलर में, सो काफ़ी अच्छा ब्लाउज निकल के आएगा इसके साथ। सो कलर कॉम्बिनेशन बिल्कुल परफेक्ट है। सो चलिए अब तो हो गई साड़ियों की बात। सो कुछ मैंने इसमें Anarkali ड्रेस भी परचेज़ की है, जैसे कि सभी साड़ियाँ नहीं वियर करते उनके अकॉर्डिंग मैंने ड्रेस भी परचेज़ की है। सो ये Anarkali ड्रेस है ऑरेंज कलर में, मैं आपको दिखाती हूँ। सो ये थ्री पीस में है। कलर आप देखिए, कलर कितना प्यारा है। सो जैसा कि आप ट्रायल में मुझे पूरा ही इसका लुक क्रिएट हो, मतलब क्लियर हो जाएगा आपको। सो देखिए कितना प्यारा कलर है ऑरेंज कलर। सो मैं आपको दिखाती हूँ इसकी कुर्ती। सो देखिए कुर्ती देखिए रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी कुर्ती मिली है मुझे, बिल्कुल मुझे मतलब बिलीव नहीं था कि इतनी अच्छी कुर्ती हो सकती है ये। सो जैसा पिक्चर में दिखाया था ना सेम ऐसी ही है। सो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कुर्ती। सो साइज़ मैंने इसमें मीडियम परचेज़ किया है, परफेक्ट आया, हल्का सा लूज ही है। सो उसके अकॉर्डिंग जैसे रियोन है हल्का सिंक हो जाता है। सो बिल्कुल आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ही परचेज़ कीजिएगा। सो देखिए मैं आपको पहले कुर्ती क्लियर कर देती हूँ। सो देखिए इस तरीके से सिंपल सोबर में नीचे की साइड में देखिए कितना अच्छा लुक, कली कलीदार लुक दिया है। सो देखिए इस तरीके से कलियां दी गई हैं इसमें। सो कलियों पे इसमें लेस अटैच की गई है जिससे मतलब ये उभर के आए कलियां, इस तरीके से इसमें पैटर्न दिया गया। सो देखिए मैं नीचे की साइड में आपको दिखा देती हूँ। सो देखिए नीचे की साइड में काफ़ी हैवी इसमें ये लगाई गई है लेस। हाँ, ये फैब्रिक के ऊपर लेस लगाई गई है। सो इस तरीके से देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मतलब बिल्कुल ही एलिगेंट पीस है ये। सो चलिए मैं आपको इसका फैब्रिक बता देती हूँ। फैब्रिक इसका रियोन है और साइज़ मैंने इसमें मीडियम परचेस किया है, बिल्कुल परफेक्ट आया। सो हल्का सा लूज ही है। सो रियोन है। सो आप बिल्कुल अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ही परचेस कीजिएगा क्योंकि वॉश करने के बाद थोड़ा बहुत सिंक हो जाता है रियोन। सो चलिए मैं आपको साइज़ मैंने इसमें मीडियम, नेक देखिए इसका कुछ इस तरीके का है। सो देख सकते हो। सो ज़्यादा डीप नेक नहीं है इसका। सो काफ़ी अच्छा नेक राउंड दिया गया है इसका। सो देखिए ये मिडिल पार्ट में इस तरीके से ये कलियां लगाई गई हैं, मतलब हाँ ये कलियों पे लेस गोटा पट्टी होती है ना, सो उभरने के लिए ये लेस लगाई गई है। सो देखिए ये फ्रंट पे ही दिया गया है इस तरीके से। सो मैं आपको इस तरीके से दिखाती हूँ। सो देखिए इस तरीके से दिया गया है ये पैटर्न इसका। सो कलियाँ काफ़ी अच्छा घेर है, ऐसा नहीं है घेर कम दिया गया हो, काफ़ी रेंज के अकॉर्डिंग मुझे ड्रेस बिल्कुल परफेक्ट लगी। सो देखिए कलियों के साथ ही बनाया गया ये ड्रेस। लेंथ काफ़ी अच्छी है। सो आप मेरी HEIGHT 5 है उसका अकॉर्डिंग आइडिया लगा सकते हो। एंड नीचे के साइड में इसमें आपको गोल्डन कलर की ये लेस काफ़ी फिनिशिंग लेस मिल जाती है। सो देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से लेस लगाई गई है, कोई भी सुनी है कि ऐसा नहीं है जैसे रेंज के अकॉर्डिंग कुछ कमी की गई हो ड्रेस में, बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल परफेक्ट फिनिशिंग के साथ छोटी छोटी गोटे पे भी बिल्कुल बिल्कुल फिनिशिंग दी गई है। सो देखिए इस तरीके से कितना सुंदर लग रहा है, आपको पूरा ही पैटर्न क्लियर हो जाएगा। सो चलिए मैं आपको बैक साइड दिखा देती हूँ इसकी। सो देखिए इस तरीके से इसकी बैक साइड है एंड ये नीचे की साइड में इसमें मिडिल पार्ट में कलियां इसमें भी दी गई हैं, बट इसमें कलियों में पीछे लेस वो गोटा पट्टी नहीं लगाई गई, वो फ्रंट पे ही दी गई है। सो देखिए काफ़ी अच्छा पैटर्न है एंड घेर आप देख ही सकते हो, घेर में भी कोई इशू नहीं है, ऐसा नहीं है कि मतलब कम घेर दिया गया हो, काफ़ी अच्छा घेर दिया गया है इसके साथ। चलिए स्लिप्स की बात करते हैं, इसकी घेर की तो काफ़ी बातें हो गई। सो देखिए 1/4 स्लिप्स दी गई हैं एंड इस पे भी पूरी हैवी जर्क वाली पट मतलब लेस लगाई गई है। सो देखिए इस तरीके से। सो मुझे काफ़ी ये पैटर्न काफ़ी पसंद आया। इस तरीके से गोटा पट्टी लगाई गई है एंड ये चौड़े बॉर्डर में लेस लगाई गई है गोल्डन में। सो जैसा कि आप देख सकते हो बिल्कुल ही फिनिशिंग इसके साथ इसमें काम किया गया पूरा। सो कोई भी इसमें कुर्ती में इशू नहीं है। सो आप दे एक बार और देखिए। सो चलिए इसकी पैंट की बात करते हैं। सो चलिए इसकी पैंट की बात करते हैं। पैंट भी इसकी सेम फैब्रिक में दी गई है, सेम कलर में। सो देखिए, सो ये इसके साथ आपको पैंट मिल जाएगी। सो देखिए ऑरेंज कलर में फुल्ली इलास्टिक के साथ है ये। सो इलास्टिक भी काफ़ी अच्छी वाली है एंड इसकी विड्थ एंड लेंथ काफ़ी अच्छी दी गई है। सो देख सकते हो पूरी ही सेम कलर में है, जैसे कुर्ती है, फैब्रिक भी सेम है, रियोन में ही। सो देखिए एंड इसके में इस तरीके से घेर भी काफ़ी अच्छा दिया गया। सो आपको बिल्कुल भी टाइट नहीं होगी ये यहाँ से। सो जैसे कि ये धोने के बाद सिंक हो जाता है ना फैब्रिक, उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट पैंट है। सो देखिए लेंथ आप देख सकते हो एक बार। सो ये रियोन मटेरियल में ही है। सो बिल्कुल कंफर्टेबल वाली, वाली पैंट है, मुझे बहुत अच्छी लगी इसमें भी। सो जैसा कि आप ड्रेस के साथ, अगर आप इसे अदर ड्रेस के साथ भी ट्राई कर सकते हो। सो सिंपल ऑरेंज कलर है, इसके साथ चाहे आप ब्लैक कलर या येलो कलर, सो इसके साथ आप कुछ भी इन्वेंशन कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लगेगा। सो चलिए इसके दुपट्टे की बात करते हैं। सो दुपट्टा भी सेम कलर में है, सो ऑरेंज कलर में। सो देखिए ये है शिफॉन में आपको दुपट्टा मिल जाएगा इसमें। सो दिखाती हूँ मैं आपको। सो देखिए शिफॉन का फैब्रिक में दुपट्टा है ये, काफ़ी अच्छा दुपट्टा दिया गया है। इसमें भी कोई इशू नहीं है कि ऐसा नहीं है जैसे ड्रेस में थोड़ा बहुत दुपट्टा छोटा हो जाता, सो बिल्कुल अच्छा दुपट्टा दिया गया। सो देखिए इसमें गोटा पट्टी दी गई है इस तरीके से, गोल्डन कलर की चारों साइड में मिल जाएगी आपको इस तरीके से। सो मुझे दुपट्टा भी बहुत पसंद आया इसका एंड इसकी विड्थ एंड लेंथ काफ़ी अच्छी है। सो सिंपल सोवर दुपट्टा है। सो ड्रेस में काफ़ी कोई भी इशू नहीं है, मिलेगा आपको। सो बिल्कुल रेंज के अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट ड्रेस है।